आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
है C S three C H O S C S three अभिक्रिया कर रहा है पी बी आर थ्री से बना क्या रहा है एक्स एक्स अभिक्रिया कर रहा है एम जी ईथर से बना रहा है वाई और Y H two O H plus की प्रेजेंस में उपस्थिति में अभिक्रिया कर रहा है तो आपका उत्पाद क्या होगा ये पूछ रहा है। सवाल है मुख्य उत्पाद है, चार कथन हमको दिए हुए हैं। देखो अगर मैं बात करूं C S three C H O H C S three की अभिक्रिया अगर मैं पी बी आर थ्री के साथ करा रहा हूं तो ये मेरी कौन सी अभिक्रिया होगी, एस एन टू अभिक्रिया होगी। एस एन टू अभिक्रिया में यहां पर क्या होगा, इसका जो बी आर माइनस होगा वो इस वाले कार्बन पर क्या करेगा, अटैक करेगा और यहां से आपका ओ एच यहां से निकल जाएगा, तो आपका बनेगा C S three C H B R C S three आपका बनेगा। अब हम इसकी अभिक्रिया किसके साथ करा रहे हैं, ये क्या आ गया हमारा एक्स आ गया, ये क्या आ गया हमारा एक्स। एक्स क्या है हमारा C S three C H C S three B R में इसको इस तरह से बिल्कुल लिख सकता हूं। और इसकी अभिक्रिया अगर मैं एम जी ईथर के साथ कराऊंगा तो आपको पता होगा जब आर एक्स की अभिक्रिया एम जी के साथ होती है किसकी उपस्थिति में, ईथर की उपस्थिति में, तो हमारा आर एम जी एक्स बनता है। तो यानी कि इस ब्रोमीन के साथ क्या लग जाएगा, एम, एम जी लग जाएगा, यानी कि C S three C H C S three M G B R, यानी कि आपका ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक ये बन जाएगा। क्या बन जाएगा, इसको कहते हैं हम ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक। ये क्या है आपका ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक। अब देखो आपका ये जो Y है वो क्या बन चुका है, Y है अपना ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक जो है अपना C S three C H C S three M G B R, ये क्या है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक। इसकी अभिक्रिया करा रहे हैं हम पानी के साथ एच ओ एच, और आपको पता है देखो यहाँ पर क्या आएगा, ऋणावेश आएगा और यहाँ पर क्या आएगा, धनावेश। अब एक चीज बताओ, ये आपका क्या है, ऋणावेश है, और यहाँ पर आपकी अम्ल क्षार अभिक्रिया होगी। कौन सी अभिक्रिया होगी, अम्ल क्षार अभिक्रिया। क्यों होगी, क्योंकि देखो यहाँ पर ये किसकी तरह काम करेगा, इसके पास ऋणावेश है तो ये क्षार की तरह का काम करेगा, क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन युग्म है, और ये इलेक्ट्रॉन युग्म त्याग कर यहाँ से H प्लस को ग्रहण कर लेगा, H प्लस को क्या कर लेगा, ग्रहण कर लेगा, और आपका C S three C H H C S three plus M G O H B R बना देगा, यानी कि आपका ये जो मुख्य उत्पाद बना है वो क्या है, C S three C H two C S three, यानी कि प्रोपेन जो है आपका यहाँ पर मुख्य उत्पाद होगा। तो यहाँ पर आप विकल्प देखो, जो चौथा विकल्प है यही इसका सही उत्तर है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।